दोस्तों, ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो आए दिन मेरे पास में आते रहते हैं, पति की साइड से भी आते हैं तो पत्नी की साइड से भी आते हैं। पति का तो ये कहना होता है कि सर हमारी पत्नी है जो हमारे से काफ़ी टाइम से अलग रह रही है, हम दोनों के बीच में एक डिस्प्यूट चल रहा है, हम उसको लाना चाहते हैं, रखना चाहते हैं, फिर भी है जो नहीं आना चाहती, हमारे से वो अलग ही रहना चाहती है। हम उसको बोल भी चुके हैं कि या तो आप आने के लिए तैयार हो जाओ, हमारे साथ में रहने के लिए तैयार हो जाओ, अगर आप नहीं रहना चाहती हैं तो अपने म्यूचुअल divorce लेके और अलग हो जाते हैं। फिर भी है जो राजी नहीं होती है, म्यूचुअल divorce के लिए भी राजी नहीं हो रही है। अब यहाँ पे अगर हम खुद कंटेस्टेड divorce यानी कि एक तरफा तलाक के लिए अप्लाई करते हैं तो इसके लिए है जो हमारे पास में कोई मजबूत ग्राउंड यानी कि मजबूत एविडेंस नहीं है, या फिर हमने खुद ने कंटेस्टेड divorce के लिए अप्लाई किया है तो उसकी भी कोई गारंटी नहीं है कि हमें कोई divorce है जो मिल ही जाएगा। तो यहाँ पे है जो हमारी लाइफ एक रुक सी गई है, यानी कि फंस गई है, हमें है जो कोई भी रास्ता नहीं दिख रहा है, हमारा वैवाहिक जीवन है जो पूरी तरह से बर्बाद हो चुका है। तो हम लाइफ को आगे बढ़ाना चाहते हैं किसी अन्य पार्टनर के साथ में, उससे हम शादी करना चाहते हैं, तो क्या हम बिना तलाक के दूसरी शादी कर सकते हैं? क्योंकि यहाँ पे है जो हमारा तलाक तो हुआ नहीं है। अगर हम ऐसा कर लेते हैं तो क्या हमारे ऊपर बाइगेमी यानी कि आईपीसी 494 का केस बनता है? क्या हमें सजा हो सकती है? क्या हमें जेल हो सकती है? इसका कोई विकल्प है या फिर नहीं है? ये पूरी जानकारी आप हमें बताइए। और ऐसे ही सवाल है जो पत्नी की साइड से मेरे पास में आते हैं। पत्नियों का भी ये कहना होता है कि सर हमारे पति है जो हमें साथ में नहीं रख रहे हैं और नहीं वो हमें है जो तलाक देना चाहते हैं, इस लेवल के ऊपर हम दूसरी शादी करना चाहते हैं तो हम कैसे करें? तो यहाँ पे सभी का समाधान मैं इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ कि यहाँ पे कोर्ट यानी कि कानून आपके साथ में है, अब डरने की आवश्यकता नहीं है। आपको जो मैं प्रोसीजर बताऊंगा उसके तहत आप बिना तलाक के भी दूसरी शादी कर सकते हैं। तो ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलेगी। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको वीडियो को अंत तक देखना होगा तभी पूरी जानकारी समझ में आएगी, क्योंकि आधे अधूरे वीडियो से कोई भी जानकारी समझ में नहीं आती है। और आपके अपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वेलकम दोस्तों, मैं हूं आपका अपना Advocate Jitendra और सबसे पहले तो मैं आपको आईपीसी 494 के बारे में बेसिक जानकारी बता देता हूं। आईपीसी 494 का मतलब ये है कि अगर बिना तलाक के दूसरी शादी करते हैं तो यहाँ पे आपके ऊपर बाइगेमी का केस हो सकता है। आईपीसी 494 के जाल के अंदर आप फंस सकते हैं, जिसमें सात वर्ष तक की सजा हो सकती है, साथ में आपको जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। तो ये बेसिक कानून है, इसके बारे में तो आपको अच्छे से पता है। दूसरा, इसमें आईपीसी 495 भी होती है। इसका मतलब ये होता है कि जिससे आप शादी कर रहे हैं उससे अगर आप ये बात छिपाते हैं कि आपकी पहले शादी हो चुकी है और उससे आपने कोई divorce वगैरह नहीं लिया है और उसका पता जिससे आप नई शादी करते हैं उसको अगर पता चलता है तो वो आपके ऊपर आईपीसी 495 का केस कर सकता है, जिसके अंदर आपको 10 वर्ष तक की सजा हो सकती है, साथ में आपको जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। तो इस कानून के बारे में तो आपको अच्छे से पता है और यहाँ पे है जो आपको मैं बता भी चुका हूँ। तो अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि आईपीसी 494 और आईपीसी 495 का केस क्या डायरेक्ट पुलिस स्टेशन के अंदर हो जाता है। तो यहाँ पे ज़्यादातर आईपीसी 494 के केस आते हैं तो वो है जो पुलिस स्टेशन से नहीं होते हैं, इसके अंदर है जो पुलिस का कोई भी रोल नहीं होता है। ये केस डायरेक्टली कोर्ट से होते हैं और कोर्ट के अंदर ये सबूत देने पड़ते हैं, ये एविडेंस देने पड़ते हैं, जो भी यहाँ पे केस कर रहा है उसको उसको साबित करना पड़ता है कि ये देखो मेरे पार्टनर ने बिना तलाक के दूसरी शादी कर ली है या फिर इसने है जो मेरे से ये बात छिपाई है। तो वो जब साबित करेगा या फिर साबित करेगी तभी है जो जिसके खिलाफ केस हुआ है उसको पनिशमेंट मिलेगी, अन्यथा है जो पनिशमेंट नहीं मिलेगी, कोई भी जेल वगैरह है जो नहीं होगी। तो ये तो जानकारी आपके कानून के मुताबिक है जो समझ में आ गई होगी। और दोस्तों अब मैं आपको ये जानकारी दे देता हूँ, ऐसे भी बहुत सारे सवाल है जो मेरे पास में आते रहते हैं, पति और पत्नी दोनों साइड से आते हैं। तो ये पूछना होता है कि सर हम लिव इन रिलेशनशिप या फिर एडल्ट्री के अंदर रह रहे हैं और इस लेवल के ऊपर क्या हमारे ऊपर ये केस बनते हैं, क्या 494 का केस है जो हमारे ऊपर हो सकता है या फिर 495 का केस है जो हमारे ऊपर हो सकता है। तो यहाँ पे देखो ये बिना तलाक के दूसरी शादी करने पे ही ये केस होते हैं। आप अगर एडल्ट्री या फिर लिव इन रिलेशनशिप के अंदर रह रहे हैं तो ये धाराएं हैं जो आपके ऊपर नहीं लगेगी। तो ये जानकारी आपके अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब दोस्तों यहाँ पर मैं तीन शर्तें ऐसी बताने वाला हूँ जिनके आधार पर बिना तलाक के दूसरी शादी की जा सकती है। कोई भी बाइगेमी यानी कि आईपीसी 494, 495 का केस है जो नहीं बनेगा। कानून भी साथ में है, कोर्ट भी साथ में है, कुछ भी नहीं होगा, बेफिक्र होके दूसरी शादी कर सकते हैं। तो ये तीन शर्तें कौन कौन सी है? तो इसमें पहली शर्त तो ये आती है कि जिनको शादी करनी है उसके पार्टनर अगर खत्म हो चुके हैं, यानी कि इस दुनिया में नहीं रहे हैं, वो डेथ कर गए हैं, तो जिनको शादी करनी है वो शादी कर सकते हैं, उनके ऊपर है जो ऐसा कोई भी केस नहीं बनेगा। तो इसमें पहली शर्त तो ये आती है। अब इसमें दूसरी शर्त ये आती है कि जिनको भी शादी करनी है उनका अगर लाइफ पार्टनर जो भी है पति या फिर पत्नी, वो अगर सात वर्ष या फिर सात वर्ष से अधिक से लापता है, उसका अगर इतने टाइम के अंदर कोई भी पता नहीं चला है, तो जिनको यहाँ पे शादी करनी है वो शादी कर सकते हैं, उनके ऊपर है जो बाइगेमी का केस बिल्कुल भी नहीं चलेगा। तो ये जानकारी अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पे तीसरी शर्त यह आती है कि जिनको भी शादी करनी है उनका अगर लाइफ पार्टनर जो भी है पति या फिर पत्नी, वो अगर संन्यास ले लेते हैं और यहाँ पे जिनको शादी करनी है उनके पास में अगर इस लेवल का सबूत है यानी कि एविडेंस है, तो यहाँ पे वो शादी कर सकते हैं, उनको है जो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो तीनों शर्तें हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, इनके आधार पे कानून भी साथ रहता है, कोर्ट भी साथ रहती है और यहाँ पे बाइगेमी का केस है वो भी नहीं लगता है। जानकारी अच्छे से समझ में आ गई तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और शेयर भी करिए जो और लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।